बोनी आती है और उसे कहते है कि वो पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुई नहाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियो प्राकर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटे से बोट में आ जाता है जहां उसे और वे कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एनिमल्स को इंसानों की वज़़ से अपने घर को छोड़ कर भागना पड़ा था वो एक ऐसे जगा की तलास नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगा तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना की क्वीन सबसे कहरी होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और कुछ दूर पे बफैलो और राइनो का ग्रूप आपस में पहले पानी पीने के लिए लड़ रहे होते हैं उनकी तरफ ध्यान ना देते हुए बिली सीधा वहां के तालाब से अपने बॉटल में पानी भने लगता है जब उस पे राइनो और बफैलो की नजर पढ़ती है त उसके डैड इतने मुसीबतों का सामना करते हुए बे उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बैज आता है जूनियर के दोस उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जा सुक्राटीज के पास जाता है और कहता है कि उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमली को पानी की जरुरत है और उसे अपने बेटे जुनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है। बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहाँ बहुत ही खतरनाक जान बर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिंदा नहीं छोड़ता है वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता। तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डर आमनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सोकरटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबाद ही बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुवा दिखाए देता है जो उसकी तरफ बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुवा डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तभी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर भीय था जिसकी डर की वज़ह से वो तेंदुवा भागा था सोकरटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहां चाल से और उसकी बाक히 टीम से मिलते है रात को वह सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोकरटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाँ एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत जादा ठक चुका है चाल सबने दो एनिमल टोबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूंडने के लिए भेज़ता है और वो उन दोनों टटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहाँ से आगे बढ़ जात हैं उन सबको वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डैम के ऊपर जाते हैं वहाँ वो देखते हैं कि नदी का सारा पानी यहाँ पे किसी ने कहद करके रखा हुआ है वही डैम क के सारे वो चारो इनिमल होटल तक पहुंच जाते हैं वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ती करने लगते हैं बिली और सोक्राटीस वहां के कॉन्फरेंस रूम में पहुंच जाता है जिसे देखकर वहां के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते है और वहां का हंटर को आवाज देता है हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को सूट करने लगता है बिली उससे बचने के लिए वहां के पूल में गिर जाता है पर वो हंटर वहां का एजिक्सन बटन दबा देता है जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है पर वहाँ उसे टोटो बचा लेता है टोटो उन सभी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होटल के एक रूम में उन्हें छुपा देता है पर वह सारे मिलकर उस होटल के कमरे को पूरी तरह से बरबात कर देते हैं टोटो उन्हें समझाने आता है कि ऐसा करने से वो अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं बिली उसे कहता है कि वो लोग यहां छुपे नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें उनकी फैमली के लिए पानी लेके जाना है टोटो उन्हें से कहता है कि उन्हें डैम के फ्लरट गेट्स को खोनना होगा जिससे उनकी नदियों में वापस से पानी जाने लगेगा टोटो उन्हें सब को लेकर डैम के मोटर रूम में पहुंचता है बाहर आ जाते हैं, वो हंडर जल्दी से floodgate को बंद करता है, और उन सब को माने के लिए अपनी Jeep लेकर उनके पास पहुँचता है, वो सब भागने लगते हैं, वो अपनी Jeep से उनका पीछा कर रहा होता है, पर चाल्स उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी Jeep को पलड़ देता है, सुकराटीस को उन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था, वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे, चाल्स वहां के बाकि सभी एनिमल्स से कहता है, कि उसे सेवेना के सभी अनिमल्स से जाकर बात करनी चाहिए, और उन सब को यहां बुला कर इस डैम को तोड़ देना चाहिए, वो सब वापस से सेवेना जाते हैं, और सारे अनिमल्स को इकठा करके बताते हैं, कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है, और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया, तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे, और अगले दिन हम बहुत से जानवरों के जुन्ड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं, पर उनके साथ बैफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था, क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं, वो सारे एनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे, तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहाँ आता है, वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है, पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है, वो उसे मानने लगता है, और गलती से बटन दबने की वज़़े से वो मिसाइल वहाँ के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है, पर वो फटती नहीं है, टोटो किसी तरह उस फ्लेन को लैंड करवाता है, उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोकराटीज को उसके पिंजरे से आजात कर देता है, और इधर चाल्स अपने एनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है, सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोड़ने की कोसेश करने लगते हैं, तभी वो देखते हैं कि बफैलो और राइनो के टीम उनकी मदद के लिए आई है, वो सारे उस डैम को तोड़ने लगते हैं, डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था, पर इतना काफी नहीं था, तभी बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है, वो तुरंत एक लगड़ी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है, और वो सीधा जागर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है, और वो फट जाती है, डैम अब तूटने लगता है, उसमें से पानी के फुवारे आने लगती है, और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है, सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते हैं, सुक्राटीस भी बिली के पास आ चुका था, और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई, सारे जानवर वहाँ खुशी-खुशी रहने लगे, माया और उसके डैड भी ये देख कर खुश थे, और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है, तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दू लाइक और शेयर दे वीडियो, और प्लीज सब्सक्राब तो माल चैनल, और प्रेश देट जानल,